और संदी बाई तुम्हारी नई SUV कैसी चल रही है बढ़िया है यार चंपक मक्खन गाड़ी है इसलिए तो इतनी ज्यादा विक्री है अच्छा ये बताओ इस हपते कौन सा छुपा रुस्तम सेयर लेकर आये हो देखो तुमने गाड़ी की चर्चा की तो इस हपते एक ऐसा श सबसे पहले इसके कारोबार के बारे में डिटेल में जान लो हूँ तबनी कमणी ना बिजसे सी डिटेल आप हो MBL ए मैनन जूतनों एक भाग छे जानी उगनी सो चोराणों मा तेनों व्यवसाइश शरू करियो हतों कमनी कोला पूराने महराश मा स्थीच छे ते मैनन अलकॉप सही त्रोन प्लांट्स मा बेरिंग्स, बुश, थ्रस्ट वाशर्स, बाइमेटर स्ट्रिप्स, तमचे अल्यूमिनियम डाइकास्ट उत्पादनों जेवी क्रिटीकल प्रोड़क्ट नू उत्पादन करे छे MBL प्रोड़क्स नूप योग हैवी कॉमर्शियर विकल अथवा HCV, लाइट कॉमर्शियर विकल अथवा LCV, ट्राक्टर, बांधकाम उपकरणों, मचिरियल हैंडिलिंग, स्टेशनरी अंजिन, बिसल अंजिन, गासुलीन अने CNG अंजिन मा थाईच छे असाथे कम्णी नी प्रोड़क्स नूप योग राफिरेजरेटर्स अने अर्क कंडिशनर वखेरी मा थाईचे विविद प्रकानी प्रोड़क्स ना उतपादने कारणे कम्णी हनिवेल जिवा वैश्वीक OEM माथे सिंगल सूर्स वैंडर छे कम्णी एक ज़ार्थी वथू डिलर्स अने डिस्ट्रिबूटर्स नूँ एक मजबूत अने विशार आफ्टर मार्केट डिस्ट्रिबूशन नेट्वरक धरावेश्व कम्णी ना देश माँ 10,000 वथू रीटेल आउटलेट्स च्छ MBL3 ज़ार्थी वथू मेकेनिक्स साथे तैनू मजबूत आफ्टर मार्केट सेस नेट्वरक धरावेश्व कम्णी युएस, मेकसिको, युके, नेधलाई, आस्ट्रिया, इटाली, चीन, जापान, युएई, नेपार, बांगलादेश अने आफ्रीका वगेरे सहीद 20 वथू देशों मा तैनी प्राडिक्स नी निकास करे छे कम्णी नी कूल आवक मा निकास सो फाडो लगबग पांतर स्टिका छे भावी वृत्तिना संदर्भ मा आना पर वथू ध्याना पमाउशे मैनेशमेंटने अपेक्षा छे कि कम्णी नी कूल आवक मा निकास सो फाडो बधी ने 45-45 स्टिका थशे राजक्य अनिस्चित्ताव अनिवाश्विक मंदी होवा छता नाणा के वर्ष बहेचार त्रेविस मां कम्णी नी कूल आवक मा निकास सो फाडो फाडो हवे चालो जानिये के कम्णी नो कस्टमर बेस केतलो मचबूट छे तना कस्टमर बेस मां घणा ओटो जाएंट सामल छे हवे आपने कम्णी ना बिसनस माचुरियल नी बात करियें जेती तमें समझी शको कि आ कम्पनी सामेश परधा करवी बीची कम्पनीयों मां टे सहलू न थी सामने तिया प्रखानी प्रड़क्ट्स ना डेवलपिंग अने टेस्टिंग पाच्छों बार थी पंदर महिनानों समय लागया छे अमा प्रड़क्ट ना अधारे एक हचार थी बेहजार क लाक नों टेस्टिंग समय घालो पन सामल छे प्रड़क्स ना कृटिकल स्वभावने कारणे आ कम्णी नीस परधा मां कुबज ओची कम्पनीयों छे कारण के आप प्रड़क्स मां एंट्री बेर्यर हाई होई छे कम्नी अप्रल बहेजार थी ते तेनी उत्पादंग श्मता वधारी ने ब्रेक लाइन्स ना वार्षिक पंदर हजार यूनिट्स अने ब्रेक शूस ना वार्षिक 2.4 लाख यूनिट करी छे अना माटे खर्च थाऊचे रुपिया आठ करोण भारे कमर्षिय वेकल अतवा स्थी वी ने 14,000 किलोमीचर पछी अतवा वर्षिमा चार वखत ब्रेक लाइनिंग बदल्वानी जरू पड़े छे खाण कामनी कामकिरी माँ वपराता विल्स ने वर्षिमां चोथी आच वखत बदल्वानी जरू पड़े छे कमनी स्थानिक बचार माँ रुपिया 25 करोणा ब्रेक लाइन्स अने ब्रेक सूर्स ना वेचार नी अपेक्शा राखे छे बाद माँ प्रोड़ेक्स नी निकास पर पंध्यान केंद्रित करवा माँ शे जिमाधी कमनी ने अढ़ा टकाना वर्किंग मार्जीन नी अपेक्शा छे आ कमनी फानाश्यल एर पच्चे सुधी बे वर्ष माग शमता विस्तरेंड पर रुपिया 30 करोड करवानू आयूजें धरावेच्छ आ मोडी नो 40 का ही सो बी मेचोल नीक शमता वधारवा माटे खर्चवा माँ शे साही टका मोडी एलकॉप विभाग नीक शमता वधारवा माते खर्चवा माँ शे नाणा के वर्ष बहेजार त्रेविस मा एलकॉप डिविस्जन नी कमनी ना कुलवेच्वार माँ 26 का फाडवा आप्यो हतो जे रूपिया 57 का रूड हतो तैड़े निकास माँ पन मोटो फाडवा आप्यो हतो बविश्य माँ आमा वधू वधारो थवानी धारणा शे एलकॉप डिविस्जन मा स्थिरताई बाई मैचोल पनी निर्भरता मा घटाड़ो करियो छे समझ गया संदीप तुमने काफी विस्तार से कंपणी के कारोबार के बारे में बताया लेकिन कंपणी का वित्ती प्रदर्शन कैसा है ये भी तो बताओ जरूर बताऊंगा भाई कारोबार बताया तो विक्री के आंक्रे और मुनाफा भी बताऊंगा बस थोड़ा सा चिल मारो यार चंपक वर्ष मुश्केलियो थी भरेलू हवा छेता फानाशियल यर बहच्वार त्रेविस मा कम्नीनू नानाकिय प्रदर्शन घणू मजबूत रह्यू छे नानाकिय वर्ष बहच्वार त्रेविस मा आवक लगबग अग्याट का वधी हवा छेता वर्किंग लिवलनी नफामा अगावनी तुल्नामा वधू ब्रुद्धी जुवा मड़ी छे नफो 32 जुकावतीनी रुप्या 33 करोड ना आकडा पर पहुँची गवू छे फानाशियल यर बहचा त्रेविस ना चोथा क्वाचर मा गमनीनू नानाकिय प्रदशन घणू सुद्रू छे चोथा क्वाचर मा नफामा ब्रुद्धी समगर वर्ष नुई सर्खामनी मा वधू छे कमनीय लगबग चोथा क्वाचर मा रुप्या 9 करोड नो नफो मेडवियो छे हवे चालू समझिये के मुश्किल वर्ष मा पन कमनी आटलू सारू प्रदशन के विरिते करियो वास्तामा MBL नू वेचान लगबग 100 टका मशीन स्वरू पेछ आकारणे ते पोताने 24-25 टिकाना आकरशक एबिट आ मार्ची नी खात रिया पेछ आउपरात अठानू टकावे चान ओई-म कम्पनियोंने सीधा सप्लाई मा थी प्राप्त थाईछ ते ओई-म ग्रहको पास सीधा अने नवा ओडर मिडवा मा मदद करेछ तुम जराना ध्यान से सुनोंतिया पहली बात तो ज्यादातर जो जो 75-80% जो बिजनस आता हैं वो कमर्शल वेहिकल सेगमेंट से आता है दूसरा इंडस्ट्रिल से आता है तो अभी ज्यादा जो डिपेंड़न्ज है कम्पनी का वो commercial vehicle segment पर दूसरी बात इनको आने वाले कम से कम 3-4 सालों के बाद अभी नहीं हो सकता है कि electric vehicle से थोड़ा सा competition face करना पड़े लेकिन management ने का है कि इनका जो product segment commercial vehicles जो ज़्यादा तर diesel पर चलते हैं वहाँ पर electric vehicles का आना थोड़ा सा मुश्किल वाली बात है तो currently auto sector पर डिपेंडेंट है और उसमें commercial vehicles पर यह जादा तर डिपेंडेंट है तो यह सबसे बड़ी चुनोती है अगर यहाँ पर कोई slowdown होता है या कोई demand में कमजोरी आती है तो इसका आसर company को पर negative आसर हवे आपने जनाविया कमनीना शेर नी स्थिती शूँच आने एक्सपर्स आशेर मारे शूट आर्गेदा पी रहाच्छें कमनीनों अनदाजेत वचान फानाशेर यह ब्याजार चौविस मा रुपिया बस्तों अग्ने आशी करूड अने फानाशेर यह बहजार पच्चेस मा रुपिया त्रन सों पच्चास करूड छे ते जृती ઉક્રમે 32 કરોર અને 54.6 કરોર છે આંકડાવુ મુઝાબ શેર દિટ કમાણી અથવા EPS ફાનેશ્યાર 24 રુપ્યા 7.5 અને ફાનેશ્યાર 25 મુપ્યા 9.5 થવાની ધાડા છે જુકે 15 અને 12 મુઝીપર મુઝભ તેના શેનું PE વાલ્યએશન એક દમ આકર શક્છે EV ઓબ્લીક એબીટા ના આધારે પણ 10X અને HX સા મુલ્યાંકન ગુણાંક આકર શક છે મજબુત નાણાગ્યા ટ્રેક રકાર્ડ મજબુત બીસસ ડામેન પ્રબળ બજાર હીસ્તો અને પવીત બીતે બીતે વાટિત ટેતે થીતે પરેતિતે વર્તે કરીતે થતે કરેતે પરીતે વરીતે કરેતતે ऐसी कंपनी जहाँ पे कंपनी का मार्जिन 25-25% है, जहाँ पे ROC 25% है, रिटर्न और इक्विटी 25% है, इसको कम से कम 13-14 का EV2 EBITDA मिलना चाहिए, हमारा मानने अगले 12 महिने में ये कम से कम 200-210 तक जाने का पोटेंशल रखता है। तो कुछ समझ में आया चंपक, कैसा लगा आज का ये शेर? हाँ संदीब भाई, कंपनी काफी मजबूत लग रही है, अब तुमने इतने विस्तार से कहानी बताई है, तो इसमें निवेश कर ही देता हूँ, कुछ पैसे मैं भी बना लूँगा। आवाज इंट्रिस्टिंग वेडियो जवा माटे, आप मनिनाई गुजवाती नी यूटूब चैनल ने सब्सक्राइब करी शको छो, साथे ज रेड आइकन बटन दबाउजू, इटलूज नहीं मनिनाई गुजवाती ना फेस्बूग पेस दे पनाप लाइक करी शको छो, आने ट्वीटर, आने इस्ट्रिग्राम आप बंदे ने फॉलो करवानू ना भूलता, कारण के समझ छे तो सहज छे. टो सहज मनिना भяжा बंदे च सब्सक्ते हैं। झालज रेड भाइक है।